चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ आल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA bhadauria Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने घर के मच्छरों से? यदि हाँ तो वीडियो पूरा देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। दोस्तों, आप मच्छरों को भगाने के लिए मार्केट से प्रोडक्ट लेकर के आते हैं और उनको घर में यूज करते हैं, उनसे हो सकता है आपकी फैमिली में बच्चों को, बड़े बूढ़ों को, यानी कि बुजुर्गों को साइड इफेक्ट भी हो सकता है। तो आप क्या करें, उन सभी प्रोडक्टों को छोड़ करके Homemade Rifil बना करके आप अपने घर में यूज करिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा सरल घरेलू उपाय बताऊंगी जिससे कि आपका कम खर्च में आपके घर के सारे मच्छर भाग जाएंगे और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा किसी के ऊपर, चाहे वो बच्चा हो, चाहे बड़ा हो, चाहे बुजुर्ग हो, किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं वीडियो की ओर। आज मैं आपको Homemade Rifil बनाना सिखाऊंगी, Homemade Rifil लिक्विड बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए वीडियो की ओर। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में शेयर कर देना व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, हमें रिफिल बनाने के लिए सबसे पहले, यानी कि मच्छर भगाने के लिए, रिफिल तैयार करने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए यहाँ पे नीम। ये मैंने कड़वा नीम लिया है और नीम का पेड़ आपको हर जगह मिल जाएगा, ऐसा कहीं नहीं है जो नीम का पेड़ ना हो। तो दोस्तों, ये बहुत कम पैसे में आपको मात्र दो रुपये या तीन रुपये खर्च होंगे आपके और आपका लिक्विड बन करके तैयार हो जाएगा। तो आप क्या करें, इस तरीके से नीम की पत्तियों को निकाल लें। इस तरीके से पत्तियां हमें थोड़ी ज़्यादा सी चाहिए और ये नीम का जो पेड़ है आपको हर जगह मिल जाएगा। आपको ना कहीं मिले तो आपको पार्क वगैरह में आराम से मिल जाएगा, अदरवाइज आपको रोड के किनारे कहीं पर भी मिल जाएगा, हर जगह उपलब्ध होता है नीम का पेड़। तो दोस्तों, आप इस तरीके से नीम की पत्तियों को ले लीजिए। अब इसको हम डालेंगे मिक्सी के जार में। तो ये मैंने बीच वाला जार लिया है। अब इसमें हम थोड़ी सी और नीम की पत्तियां डालेंगे, करीबन हम आधा जग कर लेंगे इसमें। और ये देखिए, इतनी सी हमें नीम की पत्तियां लेनी है और इसके बाद में इसमें हमें डालना है एक छोटा गिलास पानी। तो ये देखिए, मैंने इसमें पानी डाल दिया है। और अब आपको क्या करना है, इसका लिक्विड बनाना है, यानी कि पेस्ट बनाना है। तो ये देखिए, इस तरीके से आपको इसका पेस्ट बनाना है। और अब हमें क्या करना है, अब हम लेंगे एक पैन और पैन में हम रखेंगे छन्नी। छन्नी आप थोड़ी सी मोटे तार वाली लीजिएगा। तो इस तरीके से आप पैन ले लें और छन्नी ले लें और इस लिक्विड को आप इस तरीके से छन्नी से छान लें।
दोस्तों, आज का नुस्खा इतना कारगर है, आप ज़रूर ट्राई करना। ये आपके घर के सारे मच्छरों को घर से बाहर कर देगा। आप मार्केट की जो मॉस्किटो वगैरह यूज करते हैं उसको जब आप लगाते हैं, जब तक आपने जलाया तब तक आपके मच्छर घर से बाहर, उसके बाद दोबारा से आपके घर में मच्छर आ जाते हैं। तो ये लिक्विड है, ये ऐसा, इसको आप जब रिफिल इसको लगाएंगे ना तो इसका असर काफ़ी देर तक रहता है, यानी कि 24 घंटे इसका असर रहता है। तो आप इस तरीके से इसको छान लीजिए। और इसका जो ये जो बचा हुआ नीम का पेस्ट है, इसका हमें फेंकना नहीं है, इसकी हमें छोटी छोटी टिक्कियाँ बनानी है, वो मैं अगले वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। इसकी हमें टिक्कियाँ किस तरीके से बनानी है मैं अगले वीडियो में आपको बताऊँगी। तो इस तरीके से हम सारा लिक्विड यानी कि ये इस नीम के पेस्ट को छान लेंगे इस तरीके से। अब इसके बाद में हमें क्या करना है, ये देखिए लिक्विड हमारा निकल आया है। अब इसके बाद में हम चलते हैं गैस की ओर, यानी कि किचन में चलते हैं गैस की ओर, और इसको हम खौला लेंगे। सिम आंच पर इसको आपको पकाना है और बीच-बीच में इसको हम चलाते रहेंगे। आपको मात्र 1 से 2 मिनट इसको पकाना है। ये देखिए पका करके आप इसको ज़्यादा एकदम से गाढ़ा ना करें, इस तरीके से आप इसको खौला लें। खौलाने के बाद में इस पैन में जब 1 कप ये लिक्विड रह जाए तो आप गैस का फ्लेम कर दें बंद। यहाँ मैं इंडक्शन पर बना रही हूँ, आप अगर गैस पर बना रही हैं तो स्लो यानी स्लो फ्लेम पर आप इसको खौला लें। तो ये दोस्तों देखिए दोस्तों 1 कप बचा है ये लिक्विड। अब इसको हम क्या करेंगे, इसमें हम एक चीज़ और मिलाएंगे। इसमें हम क्या मिलाएंगे, वो है कपूर। यहाँ पे मैं 2 कपूर की टिकिया जो आप पूजा में यूज करते हैं वो वाली कपूर की टिकिया का पाउडर बना करके हम इसमें डाल देंगे और अब इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। दोस्तों नीम और कपूर की टिकिया आप देखना इतना अच्छा कमाल करेगी कि आपके घर के सारे मच्छर गायब। मैं आपसे बोल रही हूँ तो इसलिए आप मुझ पर विश्वास करना और जैसे मैंने बताया है ये नुस्खा आप इसको ज़रूर ट्राई करना, आपके घर में एक भी मच्छर नहीं दिखेंगे। और ये मात्र 2-3 रुपए में आपका ये तैयार हो गया लिक्विड। अब इसको क्या करेंगे हम, इस टाइप से जो आप, अ, मशीन आपके यहाँ होगी, सभी लोग लगाते हैं, तो इस टाइप की आप इसकी शीशी निकाल लें और इस टाइप से इसका ये कैप खोल करके इसमें हम लिक्विड भर देंगे। तो आप किसी फनल की मदद से भर दें या फिर आप इस तरीके से इसका लिक्विड इस शीशी में डाल दें। बड़े आसान तरीके से पड़ जाता, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए, तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने इस रिफिल को भर दिया है, इस लिक्विड को रिफिल में, और अब इसका जो कैप है इसको हम लगा देंगे। ये देखिए, तो लीजिए दोस्तों, आपकी मच्छर भगाने वाली मशीन बनकर के तैयार हो चुकी है। अब इसको हम उसी तरीके से इस मशीन में लगा देंगे। ये देखिए, आपको इस तरीके से लगाना है।
तो यहाँ पे मैंने इस रिफिल को लगा दिया है इस मशीन में। दोस्तों मैं इस तरीके का लिक्विड बना करके अपने घर में भी यूज करती हूँ। इस रिफिल को मैंने जो वीडियो में दिखा रही हूँ इसको मैं अपने घर पर भी यूज करती हूँ। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ बोर्ड में लगा करके इस रिफिल को। तो ये देखिए दोस्तों, आप इस तरीके से इस रिफिल को लगा दीजिए बोर्ड में और इसका बटन ऑन कर दीजिए। जब ये लिक्विड जैसे है, जैसे आप इसको ऑन करेंगे तो ये लिक्विड होगा गर्म। जब ये गर्म होगा तब इसकी जो नीम की कड़वाहट है वो निकलेगी, यानी कि उसकी खुशबू निकलेगी और कपूर की खुशबू निकलेगी। आप देखना, और थोड़ी देर के लिए आप करीबन 10-15 मिनट के लिए आप अपने कमरे की खिड़की दरवाजे बंद कर दीजिए और 15 मिनट बाद आप अपने द-, कमरे से कमरे की खिड़की दरवाजे खोल दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सारे मच्छर गायब हो जाएंगे आपके कमरे के। आप घर, आपके पूरे घर से सारे मच्छर गायब हो जाएंगे दोस्तों। आप बस इस तरीके की रिफिल बना करके लगाइएगा, यूज करिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ साथ, तब तक के लिए नमस्कार।